तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 में क्या पूछा गया है। How much momentum will a dumbbell of mass 10 kilogram transfer to the floor if it falls from a height of 80 centimetre. तो हमें यहाँ पे मोमेंटम कैलकुलेट करके बतानी है और डंबल का जो वेट है वहाँ पे कितना दे रखा है, 10 किलोग्राम दे रखा है। अगर वो फ्लोर से नीचे की तरफ 80 सेंटीमीटर हाइट पे नीचे गिरता है और वहाँ पे हमें एक्सेलरेशन कितना दे रखा है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दे रखा है, तो हमें वहाँ पे मोमेंटम कैलकुलेट करके बताना है। तो देखते हैं हमें यहाँ पे क्या क्या गिवन दे रखा है। हमें डंबल का वेट दे रखा है, मास जो कि कितना दे रखा है, 10 किलोग्राम दे रखा है। कितना दे रखा है, 10 किलोग्राम दे रखा है। और जो हाइट है वहाँ पे कितनी दे रखी है, 80 सेंटीमीटर, जिसको हम मीटर में चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, 0.8 मीटर हो जाएगा। इसको हम यहाँ पे डिस्टेंस भी ले सकते हैं क्योंकि हाइट और डिस्टेंस यहाँ पे सेम ही होगी। अब यहाँ पे जो एक्सेलरेशन है वो यहाँ पे कितना दे रखा है हमें, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कितना दे रखा है यहाँ पे, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दे रखा है। इसको यहाँ पे लिख लेते हैं। और जो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी है वो यहाँ पे कितनी होगी, जीरो होगी, क्योंकि वो यहाँ पे क्या था, रेस्ट पोजीशन में था। अब यहाँ पे हम लगाएंगे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, क्योंकि वहाँ पे हम क्या निकाल पाएंगे, वेलोसिटी निकाल पाएंगे ईजिली। और वहाँ पे हमें डिस्टेंस भी दे रखा है और एक्सेलरेशन भी दे रखा है, उसकी वैल्यू यहाँ पे हम पुट कर पाएंगे। अब देखते हैं यहाँ पे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन होता क्या है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। तो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा v square minus u square equal to two A S. तो यहाँ पे जो we square दे रखा है वो हमें यहाँ पे नहीं पता, तो हम यहाँ पे इसको कांस्टेंट वैल्यू लिख के we square ही लिख देंगे। You square जो इनिशियल वेलोसिटी थी वो यहाँ पे जीरो थी, तो जीरो का स्क्वायर इक्वल टू और टू इंटू एक्सेलरेशन हमें यहाँ पे कितना रखा है, 10 दे रखा है, और डिस्टेंस हम हाइट को ही लेंगे जो कि यहाँ पे कितनी है, 0.8 है। अब यहाँ पे we square ऐसे ही रहेगा एज it is, zero का जीरो हो जाएगा इक्वल टू, अब यहाँ पे इसको कैलकुलेट करना है तो टेन टू जा ट्वेंटी, और ट्वेंटी को यहाँ पे किससे करेंगे, 8 से करेंगे, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा 20, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 20 को यहाँ पे किससे करना है, 0.8 से करना है, तो यहाँ पे वैसे आएगा हमारा एट टू जा वन सिक्सटी हो जाएगा, और यहाँ पे एक पॉइंट की वजह से 16 ही बचा, तो यहाँ पे v square equal to sixteen आ गया। और यहाँ पे स्क्वायर इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, अंडर रूट सिक्सटीन, और अंडर रूट सिक्सटीन की वैल्यू यहाँ पे कितनी होती है, 4 होती है, और वेलोसिटी की यूनिट यहाँ पे कितनी होती है, मीटर पर सेकेंड, तो यहाँ पे कितना आ गया हमारा 4 मीटर पर सेकेंड। अब हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, मोमेंटम कैलकुलेट करना है। तो मोमेंटम का यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे क्या होता है, मोमेंटम का, मोमेंटम को पहले पी से डिनोट करते हैं, और जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा मास इंटू वेलोसिटी होता है। तो मास तो हमें गिवन है जो कि कितना था, 10 था, और वेलोसिटी अभी हमने निकाली जो कि कितनी थी, 4 थी। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा 40 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, कितना हो जाएगा, 40 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड इसकी यूनिट आ जाएगी। तो यहाँ पे होप आपको ये समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे हमारे NcertExercise के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। तो यहाँ पे कुछ एडिशनल एक्सरसाइज के क्वेश्चन दे रखे हैं, अब हम उन्हें सॉल्व करेंगे।